Hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं पंजाब नेशनल बैंक के बारे में। और गाइस अगर देखा जाए तो स्टॉक में एक गिरावट हमें देखने को मिल रही है। तो गाइस जो लेवल्स आज मैं बताने वाला हूँ वो लेवल्स आपको कहीं ना कहीं डरा सकते हैं। अगर आप एक पंजाब नेशनल बैंक के शेयर होल्डर हो तो बिल्कुल आपको वो लेवल्स डरा सकते हैं। बट अगर दो लेवल्स हमने बनाए गए, एज ए लॉन्ग टर्म के हिसाब से हमने एक लेवल बनाया, शॉर्ट टर्म के हिसाब से भी हमने एक लेवल बनाया, तो उन दोनों लेवल्स में एक पॉजिटिव लेवल हम इसे कह सकते हैं, एक कह सकते हैं हम इसे नेगेटिव लेवल। बट आपको समझना होगा दोनों लेवल्स के ऊपर आपको डिपेंड रह नहीं रह सकते हो, आपको खुद से डिसीजंस लेने होंगे, आपको वेट करना होगा, आपको थोड़ा सब्र रखना होगा। अब ब्रेकआउट्स का वेट करो, अच्छा सपोर्ट लेवल का वेट करो। तो काफ़ी कुछ चीज़ें आज हम बात करने वाले हैं पंजाब नेशनल बैंक को लेकर। तो गाइज़ बिल्कुल आज इस वीडियो को एंड तक देखना, क्योंकि आज आपको सारे डाउट्स क्लियर होने वाले हैं। इसके चार्ट पैटर्न्स क्यों अगर आपने एक बार समझ लिया तो आपको आगे दिक्कत नहीं आने वाली पंजाब नेशनल बैंक में। तो गाइज़ काफ़ी कुछ बातें यहाँ पर करेंगे पंजाब नेशनल बैंक को लेकर। तो उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे telegram channel को ज्वाइन नहीं किया है तो telegram channel को ज्वाइन कर लो, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पर क्लिक करो, ज्वाइन हो जाओगे। वहाँ पर हम बताते हैं आपको इंट्राडे के charts, इंट्राडे के कॉल्स, और बताते हैं यहाँ पर बड़े-बड़े जो इन्वेस्टर्स हैं उनके बारे में बताते हैं, और जो बड़े-बड़े यूट्यूबर्स हैं वो कहाँ से न्यूज़ लाते हैं तो उनके बारे में भी हम वही बताते हैं और वहीं पर हम न्यूज़ भी डालते रहते हैं। सो गाइस अभी तक आपने the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो गाइस। और अब बात कर रहे हैं हम पंजाब नेशनल बैंक के बारे में, पीएनबी। और यहाँ पर अगर देखा जाए तो पंजाब नेशनल बैंक कहाँ पर आज क्लोजिंग दे रहा है, चालीस रुपये जीरो पाँच पैसे पे स्टॉक ने आज क्लोजिंग दी है। पंद्रह पैसे तक स्टॉक गिरा है, सैंतीस जीरो पॉइंट सैंतीस परसेंट के हिसाब से डाउन ट्रेंड में जाता हुआ नजर आ रहा है गाइस। तो एज ए शॉर्ट टर्म के हिसाब से पहले हम बात करेंगे, यहाँ पर एकदम छोटा सा टारगेट भी हम दे रहे हैं और हमें ब्रेकआउट भी मिला है, आप समझ ही गए होंगे। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो स्टॉक में पहले एक डबल टॉप बना और इसके ब्रेकआउट के बाद बिल्कुल डाउन ट्रेंड में आना स्टार्ट हो गया। और यहाँ पर कौन सा, यहाँ पर डे वन चार्ट फ्रेम पर बता रहा हूँ। और यहाँ पर अगर देखा जाए तो स्टॉक में एक रेजिस्टेंस है और एक सपोर्ट लेवल है। तो यहाँ पर वो वही अगर बताऊँ तो एक डब्ल्यू पैटर्न है। डब्ल्यू पैटर्न कैसे, एक रेजिस्टेंस है, एक सपोर्ट लेवल है, और यहाँ पर भी रेजिस्टेंस लिया, यहाँ पर सपोर्ट लिया, तो एक डब्ल्यू पैटर्न यहाँ पर बन गया और फाइनली यहाँ पर हमें ब्रेकआउट मिल गया। ब्रेकआउट मिलने के बाद एक बिल्कुल एक साइडवेज कंसोलिडेट कर रहा है और बिल्कुल एक रेंज में फंस गया है। और जैसे ही अगर ये रेंज को तोड़ देता है वैसे ही एक बड़ा स्पाइक आ सकता है। और जो हमारा टारगेट है शॉर्ट टर्म के हिसाब से फोर्टी एट रुपीज़ का, फोर्टी एट रुपीज़ फिफ्टीन पैसे के आसपास का, तो यहाँ पर जो टारगेट है हमारा अचीव हो जाएगा। टारगेट हमने किस बेसिस पे रखा है, क्योंकि इस पर्टिकुलर लेवल से ये स्टॉक नीचे आया था तो वही हमारा टारगेट यहाँ पर रह गया है गाइस।
तो अब बात करेंगे हम बड़े टाइम फ्रेम पर। तो बड़े टाइम फ्रेम पर हम बात कर रहे हैं वन वीक टाइम फ्रेम पर। तो यहाँ पर गाइस अगर देखा जाए तो एक राइजिंग वेज जैसा पैटर्न बन रहा था, एक राइजिंग वेज जैसा पैटर्न बन रहा है गाइस। और देखा जाए तो यहाँ पर से स्टॉक नीचे आया था, यहाँ पर से एक रेजिस्टेंस लेके सीधा सपोर्ट लेने यहाँ पर आया, इस पर्टिकुलर लेवल पे यहाँ पर फिर से गया, फिर यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया, फिर यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर यहाँ पर सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गया, फिर रेजिस्टेंस लेके सीधा नीचे की ओर आ गया। सो गाइस यहाँ पर अगर मैं एक चीज़ बताऊँ तो यहाँ पर कहीं ना कहीं एक ब्रेकआउट है नीचे की ओर, और इस पर्टिकुलर लेवल पे अगर ये ब्रेक कर देता है तो सीधा ही नीचे की ओर आ सकता है। बट यहाँ पर भी कुछ ऐसे लेवल्स में बताने की कोशिश करता हूँ। तो गाइस ये जो पैटर्न बना है ट्रेड लाइन, तो ट्रेड लाइन तो यहाँ पर भी बन सकती है, तो उसके हिसाब से यहाँ पर भी ये नीचे की ओर ही आता हुआ नजर आ रहा है। इसके हिसाब से भी ये नीचे यहाँ पर ब्रेकआउट मान लीजिए, यहाँ पर से सीधा ही नीचे की ओर आता हुआ मान लीजिए, बट कहीं ना कहीं वहाँ पर भी यहाँ पर एक रेजिस्टेंस इसने लिया है। तो गाइस काफ़ी कंफ्यूजिंग यहाँ पर पैटर्न्स है, बट आपको ए वाली जो कैंडल है ये जब तक ऊपर की ओर क्लोज नहीं होती तब तक आपको कोई भी यहाँ पर रिस्क नहीं लेना है। जब ऊपर की ओर क्लोज हो जाए तो आप रिस्क ले सकते हो। फिर हम मान सकते हैं कि इस पैटर्न के हिसाब से फिर ये साइडवेज चल रहा है और बिल्कुल ऊपर की ओर जाने के लिए रेडी है। तो बिल्कुल आपको थोड़ा अवेयर रहना है पीएनबी में। सो पीएनबी में अगर देखा जाए पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर क्या यहाँ पर रिटर्न्स हैं, तो नब्बे पैसे तक का रिटर्न इसने दे दिया है टू पॉइंट थर्टी परसेंट के साथ। और वही अगर बात करें वन मंथ के टाइम फ्रेम पर तो तीस पैसे तक का रिटर्न है ज़ीरो पॉइंट पचहत्तर परसेंट के साथ। वही गाइस अगर बात करूँ मैं छः महीने के टाइम फ्रेम पर तो यहाँ पर तीस पैसे तक ये गिर गया है ज़ीरो पॉइंट सेवेंटी फोर परसेंट। और गाइस वही अगर बात करें यहाँ पर ओपन कहाँ पर हुआ था तो उनचालीस रुपये पचानवे पैसे पर ओपन हुआ था, हाई लगाया था चालीस रुपये पैंतीस पैसे का और लो लगाया था उनचालीस रुपये अस्सी पैसे का। मार्केट कैप क्या है, forty four point twenty six thousand crore का मार्केट कैप यहाँ पर आपको दिखने वाला है और पी रेशियो आपको दिख जाएगा इलेवन पॉइंट थर्टी टू का। तो मार्केट कैप के हिसाब से तो पता चलता है कि एक मिड कैप स्टॉक है गाइस। वही अगर बात करें इसके फिफ्टी टू वीक्स के हाई का तो अड़तालीस रुपये बीस पैसे का हाई आपको दिखेगा और यहाँ पर अगर देखा जाए इकतीस रुपये नब्बे पैसे का आपको लो भी आपको दिखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर लोस और हाईस हमने दोनों ही डिस्कस कर लिए हैं। अब बात करूँ अगर रेजिस्टेंस की तो फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल चालीस रुपये पैंसठ पैसे का है, सेकंड रेजिस्टेंस लेवल इकतालीस रुपये दस पैसे का है और थर्ड रेजिस्टेंस लेवल इकतालीस रुपये पचपन पैसे का दिख रहा है। यहाँ पर अगर बात करें सपोर्ट लेवल्स की तो फर्स्ट सपोर्ट लेवल उनचालीस रुपये पचहत्तर पैसे का, सेकंड सपोर्ट लेवल उनचालीस रुपये तीस पैसे का और थर्ड सपोर्ट लेवल अड़तीस रुपये पिचासी पैसे का दिख जाएगा। सो, बात कर लूँ अगर प्राइस परफॉर्मेंस की तो वन वीक का अगर देखा जाए पॉजिटिव है थ्री पॉइंट ट्वेंटी वन परसेंट तक और देखा जाए यहाँ पर थ्री मंथ्स का तो माइनस में है minus five point sixty four percent और देखा जाए ईयर ऑन हाफ का तो seven point sixty four percent plus में है और वन ईयर का देखे eight hundred and A sorry guys eight point fifty one percent plus में है और देखा जाए थ्री ईयर्स का तो यहाँ पर माइनस में है minus fifty one point thirty three percent.
सो, बात कर ले गाइस अगर ट्रेड वैल्यूज और कॉम्बिनेंट डिलीवरीज की तो ट्रेड वैल्यू यहाँ पर थ्री करोड़ के अप्रॉक्स यहाँ पर देखने को हमें मिल रहा है आज के दिन का, जो कि है काफ़ी बड़ी बात। हाई वॉल्यूम्स है, हैवी वॉल्यूम्स आपको दिख जाएंगे और यहाँ पर थ्री पॉइंट थ्री करोड़ का है, एटी थ्री करोड़ का कॉम्बिनेंट डिलीवरी भी है। और वही गाइस अगर बात करूँ यस्टरडे का तो फोर करोड़ का ट्रेड वैल्यू और वन करोड़ का कॉम्बिनेंट डिलीवरी है और वन वीक के एवरेज में फाइव करोड़ का ट्रेड वैल्यू और वन करोड़ का कॉम्बिनेंट डिलीवरी और वन मंथ के एवरेज में फाइव करोड़ का ट्रेड वैल्यू है और वन करोड़ का कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को मिल जाएगा गाइस। वही अगर बात कर ले यहाँ पर कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े में तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े में एटी वन परसेंट जो लोग हैं ना वो बिल्कुल बाय कॉल दे रहे हैं और सिक्स परसेंट जो लोग हैं वो कह रहे हैं यहाँ पर सेल के लिए और थर्टीन परसेंट जो लोग हैं वो कह रहे हैं यहाँ पर होल्ड के लिए। तो होल्ड के लिए कहा जा रहा है, सेल के लिए कहा जा रहा है, बाय के लिए कहा जा रहा है, पर डिपेंड करता है गाइस आपको क्या करना है। पॉजिटिव आंकड़े हैं बट चार्ट भी मैंने आपको समझा दिया है तो आपके हिसाब से आप चल सकते हो। रेवेन्यूज़ देखे जाए तो रेवेन्यूज़ भी अच्छे खासे बड़े हैं। दो हज़ार इक्कीस का रेवेन्यू यहाँ पर इक्यासी हज़ार आठ सौ छाछठ करोड़ का है। दो हज़ार बीस का रेवेन्यू चौपन हज़ार नौ सौ अठारह करोड़ का है। दो हज़ार उन्नीस का रेवेन्यू बावन हज़ार एक सौ सैंतालीस करोड़ का, दो हज़ार अठारह का है अड़तालीस हज़ार सात सौ चौबीस करोड़ का, दो हज़ार सत्रह का है अड़तालीस हज़ार अट्ठावन करोड़ के आसपास। नेट प्रॉफिट पॉजिटिव है। दो हज़ार इक्कीस का अगर नेट प्रॉफिट देखा जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर इक्कीस सौ बावन करोड़ के आसपास का नेट प्रॉफिट यहाँ पर गेन हुआ है। और दो हज़ार बीस की अगर बात करूँ तीन सौ तिरसठ करोड़ का है, दो हज़ार उन्नीस में माइनस में है, दो हज़ार अठारह में माइनस में है, दो हज़ार सत्रह में फिर से अच्छा गेन किया इसने दो हज़ार नौ सौ एक करोड़। शेयर होल्डिंग पैटर्न में seventy three point fifteen percent की होल्डिंग है प्रमोटर्स की, एफ आई की है वन पॉइंट नाइनटीन परसेंट की और डी I S की होल्डिंग है यहाँ पर इलेवन पॉइंट सिक्स परसेंट और एफ I S की तो होल्डिंग मैंने बता दी है वन पॉइंट नाइनटीन परसेंट और पब्लिक होल्डिंग है फोर्टीन पॉइंट जीरो फोर परसेंट और अदर्स की बात करें zero point zero two percent की होल्डिंग दिख जाएंगी। सो गाइस पी एन बी में जो लेवल्स थे इंपॉर्टेंट वो मैंने आपके साथ शेयर किए हैं और वीडियो आपको अगर पसंद आया वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.